Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही प्यारा सा back Neck Design देखने वाले हैं। तो देखो, इसके लिए सबसे पहले मैंने अपने backneck को कट कर लिया। तो इस ब्लाउज़ की कटिंग मैंने आप लोगों को दिखाया है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा जाके। और बस मैंने जैसे कट किया था वैसे ही अपना बैक पार्ट उठा लिया है। और उठाने के बाद सबसे पहले यहाँ पर हम अपने अस्तर वाले फैब्रिक में जो हमारा गला है वहाँ पर हमने नहीं कट किया था, अब गला कट करेंगे। तो हमने फ्रंट पार्ट में भी ढाई इंच लिया था, तो यहाँ पर भी हम ढाई इंच ले रहे हैं गले के लिए। और इसकी लंबाई हमको रखनी है साढ़े नौ इंच की लेंथ रख तैयार चाहिए, तो हमने दस इंच की लंबाई ली है। और इस तरह से यहाँ पर एक बॉक्स बनाया और फिर इसके बाद यहाँ पर इस तरह से हल्की सी गोलाई कर लेनी है। तो यहाँ पर मैं जो डिज़ाइन बना रही हूँ उसी का सेव दे रही हूँ। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर सेव दिया हुआ है, देख सकते हो। तो अगर आपको इतना ही डीप नहीं चाहिए, अगर बहुत ज़्यादा डीप चाहिए तो हल्का सा इसको और भी डीप कर सकते हो। अगर आपको ज़्यादा डीप नहीं चाहिए तो जैसे पहले मैंने निशान लगाया है बस ऐसे ही निशान लगा के इसे कट कर लीजिएगा। लेकिन अगर डीप चाहिए तो मैंने जैसे इसको फैलाया है वैसे ही आप भी फैला दीजिएगा। इसके बाद इसको हम पूरा कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर कट कर लिया है। अब कट करने के बाद इसको पूरा ओपन करेंगे तो ये रहा हमारा पीछे का पल्ला। अब हम यहाँ पर ले लेंगे अपना मेन फैब्रिक। मेन फैब्रिक को इस तरह से रखेंगे सीधे साइड में और इसको हम इस तरह से सीधे साइड में अपने अस्तर वाले फैब्रिक को ऐसे रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर अब हम गले पे सिलाई लगाएंगे। तो सबसे पहले इसे हम पिन से सिक्योर कर देते हैं, जिससे कि हमारा फैब्रिक इधर उधर भगे नहीं और आराम से अच्छे से सिलाई लग जाए, ठीक है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले गले पे सिलाई लगाएंगे और नीचे की साइड भी सिलाई लगा देंगे, क्योंकि इसको हमको डायरेक्ट फोल्ड करना है। हमने कटिंग भी ऐसे ही की थी। तो बस इस तरह से इसको हम सिलाई लगा लेते हैं। तो अच्छी फिनिशिंग के साथ में यहाँ पर सिलाई लगाना है। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। इसके बाद नीचे की साइड भी हमें सिलाई लगा लेना है। नीचे भी हमने लगा लिया। अब इसके बाद जो एक्स्ट्रा का नीचे का फैब्रिक था हमने उसे कट कर दिया और गले के अंदर का फैब्रिक कट कर दिया है। और फिर इसके बाद यहाँ पर छोटे-छोटे से कट्स लगाना है, जिससे कि ये हमारा जो गला है आसानी से अंदर की साइड को फोल्ड हो जाए। तो बस यहाँ पर हमने पूरे गले पे अच्छे से कट्स लगा दिया है। और अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से पकड़ेंगे और पकड़ने के बाद यहाँ से अंदर से इसको पलट लेंगे। तो बस इसे हम पलट लेते हैं इस तरह से पकड़ के, ऐसे हम इसे सीधा कर लेंगे। तो अब हमारा जो अस्तर वाला फैब्रिक है वो हमारे मेन फैब्रिक के उल्टे साइड में चला जाएगा। इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसे पलट लिया। अब पलटने के बाद इसको हम सीधा साइड से करेंगे। इसको हम ऐसे ही बिल्कुल बराबर रखेंगे, नीचे सिलाई लगाएंगे और ऊपर भी सिलाई लगा लेंगे गले पे। तो बस इस तरह से यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं।
तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर पूरे गले पे सिलाई लगा लिया। ऊपर से जब ये सिलाई लगा लेते हैं तो हमारे कोई भी फैब्रिक होता है वो अच्छे से चिपक के बैठ जाता है और फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आती है। तो ये हमने यहाँ सिलाई लगा लिया। इसके बाद अब हम यहाँ पर मेन फैब्रिक और अस्तर वाले फैब्रिक को बराबर से जोड़ लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर जोड़ लिया और जोड़ने के बाद जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक था उसे हमने कट कर दिया है इस तरह से। तो देख सकते हो ये हमने यहाँ पर कट कर दिया। तो ये हो गया हमारा पीछे का पल्ला। अब इसको देखो ये पीछे का पल्ला है, ये हमारा पूरा गला है। अभी हमें यहाँ पर डिज़ाइन बनानी है। तो डिज़ाइन क्या बनानी है, तो देखो यहाँ पर मैं डिज़ाइन ये ऐसे बना रही हूँ। ऐसे हमने यहाँ पर पहले तो चौक से निशान ड्रॉ कर लेना है जिससे कि हमारी लेस जो लगेगी वो बिल्कुल बराबर में आएगी। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर निशान लगाया और निशान लगाने के बाद अब हम इसको थोड़ा सा साइड में रखते हैं। इसके बाद जो हमारा गले के पास से कपड़ा निकला हुआ था बैक पार्ट का, उसको हम ले लेंगे और लेने के बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको ऐसे एक पतली पतली सी पट्टियाँ दो कट कर लेंगे, निकाल लेंगे। तो ये डेढ़ इंच की चौड़ाई और डेढ़ इंच की लंबाई में लगभग लेना है। तो ये हमने डेढ़ इंच की चौड़ाई में इसको कट किया और लंबाई अब हम क्या करेंगे, इनको छोटे छोटे से टुकड़े कट कर लेंगे डेढ़ इंच के उसमें ही। तो डेढ़ इंच के स्क्वायर में हमने यहाँ पर इस तरह से पीसेस ले लेना है। तो ये हमने यहाँ पर लिया। लेने के बाद इसको हम कोने से कोना मिलाएंगे, सीधे साइड को, सीधा साइड ऊपर की साइड को रहे इस तरह से, और बस यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगा लेंगे एक बार। तो ऐसे ही हमें सारे पैटर्न बना के तैयार कर लेना है। तो बस इसी तरह से कोने से कोना मिलाएंगे और फिर से कोने से कोना मिलाएंगे और सारे में सिलाई लगा लेंगे। और इस तरह से सिलाई लगाने के बाद इनको अब हम एक एक करके अलग कर लेंगे, क्योंकि ये हमारे जुड़े हुए थे। तो वन इन, इनको हम क्या करेंगे, इस तरह से कपड़ा नहीं कट हो, बस केवल धागे धागे कट कर देना है। और फिर इसके बाद यहाँ पर जो हमारा एक्स्ट्रा का फैब्रिक उसे हम इस तरह से बराबर से कट कर लेंगे। तो सिलाई के ऊपर से थोड़ा सा कट करना है, बस इस तरह से ये हमने यहाँ पर सारे पैटर्न तैयार कर लिया। अब ये पैटर्न तैयार करने के बाद हम अपना backneck ले लेंगे और लेने के बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखो आप एक तो इसको डिज़ाइन को बिल्कुल ऊपर से भी लगा सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा नीचे लगाऊंगी। आप बिल्कुल गले के ऊपर से लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पर इस तरह से एक पैटर्न ड्रॉ कर रही हूँ और इसी पैटर्न के ऊपर जो मैंने ड्रॉ किया हुआ है इसी के ऊपर मैं ये अपने जो पैटर्न तैयार किया है इनको हम इस तरह से रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर हम ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो एक एक पीस लेना है और इसी तरह से सिलाई लगाते जाना है। जितने में हमने नीचे की साइड पैटर्न ड्रॉ किया हुआ था बस उतने में ही लगाना है इस तरह से। अब ये लगाने के बाद यहाँ पर हम ले लेंगे लेस और लेस को बस उसी पैटर्न के ऊपर से, जिससे कि हमारे धागा वगैरह ना दिखें और जो मतलब फिनिशिंग अच्छी आ जाए, उसी के ऊपर हम लेस रखेंगे और बस यहाँ पर उसी के बिल्कुल बराबर बराबर से सिलाई लगा लेंगे अच्छी फिनिशिंग के साथ में। तो ये हमने यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगा दिया।
अब इसके बाद यहाँ पर जो हमने पैटर्न ड्रॉ किया हुआ था ऊपर से, तो सबसे पहले तो हम ऊपर वाले गले पे हम यहाँ पर सिलाई वो लेस लगा देंगे इसी तरह से, जैसे हमने नीचे की साइड लगाया है तो ये दो लेयर में हम लगा रहे हैं। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी। तो डबल सिलाई आपको ज़रूर लगानी है। कभी भी लेस लगाओ तो लेस के दोनों साइड से सिलाई ज़रूर लगाना, एक साइड से सिलाई लगा के छोड़ना मत, मतलब सेंटर से भी मत लगा के छोड़ना, वरना फिर ये लेस हमारी पलट जाती है, फिर वो अच्छी नहीं लगती है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर सिलाई लगाया और फिर इसके बाद जो हमने साइड में पैटर्न ड्रॉ किया हुआ था बिल्कुल ऊपर से लेना है और सिलाई लगा देना है। सेम ऐसे ही दूसरी साइड भी हम यहाँ पर लेस लगा के कंप्लीट कर लेंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं सारी लेस में डबल सिलाई ज़रूर चला रही हूँ दोनों साइड से। इससे हमारे लेस में जो बिल्कुल ब्लाउज़ पुराना होते हुए भी लेस हमारी ख़राब नहीं होती है। तो इस तरह से सिलाई लगानी है आपको भी। और फिर इसके बाद यहाँ पर हम नीचे की साइड अपनी लेस लेंगे और यहाँ ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। तो देखो इस तरह से हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर हम अपनी डोरी लगाएंगे। तो डोरी लगाने से पहले हम अपने बैक पार्ट में यहाँ पर अपने डॉट कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस तरह से ये पकड़ना है और पकड़ने के बाद यहाँ पर सिलाई लगा लेना है। तो जैसे हम डॉट कंप्लीट करते हैं वैसे ही कंप्लीट कर लेना है। और अगर फ्रेंड्स आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो जाकर फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ पर मैं आप लोगों को बहुत ही प्यारी प्यारी सी डिज़ाइन शेयर करती हूँ, तो जाइएगा वहाँ पर मुझे फॉलो करिए। और फिर इसके बाद ये हमने यहाँ पर बना लिया। बनाने के बाद यहाँ पर हम डोरी लगाएंगे। तो डोरी बनाने के लिए हम यहाँ पर लटकन ले लेंगे। तो ये मैंने चार इंच के स्क्वायर में फैब्रिक लिया हुआ है और कोने से कोना मिलाया और इस तरह से डोरी को रखना है बिल्कुल सेंटर पर। और ऐसे रखने के बाद यहाँ पर फिर से इसको एक बार फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। ये हमने इसे एक बार फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद अब हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया। और इसके बाद जो हमारा एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें कट कर देना है। ये हमने कट कर दिया। और ये कट करने के बाद अब हम इसको ऐसे अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद फिर से ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर भी ये सिलाई हमने लगा लिया। अब इसके बाद इसको हम कट कर देंगे। कट करने के बाद इसको अब हम सीधा कर लेंगे। तो बस इसे हम सीधा कर लेते हैं। तो देखो ये हमारा लटकन बन के रेडी हो गया है, देख सकते हो छोटा सा लटकन है। मैंने इसमें कोई ज़्यादा डिज़ाइन नहीं बनाई है, सिंपल लटकन आप इसी तरह से बना सकते हो। लेकिन अगर आपको जैसे डिज़ाइन में बनाना है तो जाइएगा मेरे इंस्टाग्राम पर, बहुत ही प्यारे प्यारे से लटकन के डिज़ाइन मैंने बना के शेयर किया हुआ है, तो जाइए वहाँ से देख लेना। अब इसके बाद मैंने ऊपर से चार अंगुल छोड़ते हुए डोरी को लगा लिया है इन डोरियों को अपने back Neck में। और बस इस तरह से ये हमारा back neck blouse design तैयार हो गया है। कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा है। और वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ऐसी ही नई नई वीडियोस देखने के लिए। तो चलो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री।